किसान आंदोलन टू पॉइंट ओ का आज चौबीसवां दिन है। किसान मजदूर मोर्चा और संयुक्त किसान मोर्चा के एक आह्वान पर देश भर के सभी किसान जो है दिल्ली कूच करने के लिए तैयार हो चुके हैं। पैदल हो, ट्रेन से हो या बस से हो, सभी जो है दिल्ली कूच करने के लिए आ रहे हैं सिर्फ और सिर्फ एक आह्वान पर। हम पूरी वीडियो में आपको विस्तार से बताएंगे किस तरीके से जो है किसान आ रहे हैं और उनको रोकने के लिए किस तरीके से दिल्ली में जो है बैरिकेडिंग एकदम सख्त तौर से कर दी गई है। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. किसान जो है एक बार फिर से दिल्ली कूच करने के लिए तैयार हो चुके हैं और इस पर जो है तमाम लोग अपनी प्रतिक्रियाएं दे रहे हैं और लिख रहे हैं। और उसके बाद हम आपको इस चीज के बारे में बताएंगे जो तमाम लोग इस सोशल मीडिया पे किसान आंदोलन टू पॉइंट ओ के चौबीसवें दिन पर जो चीजें लिख रहे हैं वो तो हम आपको बताएंगे, लेकिन उससे पहले अगर हम आपको एक चीज बता दें किस तरीके से जो स्वतंत्र मीडिया है, इंडिपेंडेंट मीडिया है, उनके चैनल जो है बंद करे जा रहे हैं किसान आंदोलन की सच्चाई दिखाने के उसमें किस तरीके से जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है उसका किस तरीके से हनन हो रहा है आपको देखने को मिल जाएगा। किस तरीके से जो है जो किसान आंदोलन की सच्चाई बता रहे हैं उन यूट्यूब चैनल्स को बंद करा जा रहा है। इस पे एक जो शख्स हैं वो एक्स पे पोस्ट करते हुए लिखते हैं, श्याम मीरा सिंह लिखते हैं इस पे कि किसान आंदोलन को कवर कर रहे पत्रकार मनदीप पुनिया के Twiter, फेसबुक, इंस्टा, यूट्यूब को सरकार ने हटवा दिया, जिसके बाद वे अपने दोस्तों गर्वित और प्रवीण की मदद से किसान आंदोलन की पल पल की अपडेट दे रहे थे। सरकार ने अब प्रवीण और गर्वित के अकाउंट को भी उड़वा दिया। किस तरीके से जो किसान आंदोलन की पल पल की अपडेट दे रहा है, जो किसान आंदोलन की जमीनी हकीकत को दिखा रहा है, वहां सरकार जो है उसके यूट्यूब चैनल और Twiter अकाउंट इन सब चीजों को बंद करने का काम कर रही है कि जो किसान आंदोलन की सच्चाई है, जो किसान सच में परेशान है, जो शंभू बॉर्डर और शंभू बॉर्डर सभी बॉर्डर पे बैठे किसान है, उनकी सच्चाई जो दिखा दिखा रहा है वो उस चैनल को बंद करने का काम इस सरकार जो है कर रही है, ताकि जो जनता है उनको पता ना चल पाए कि दो हज़ार चौबीस के जो लोकसभा चुनाव बेहद ही नजदीक है, जो किसानों का यह आंदोलन है उसका असर ही दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव पर पड़ता हुआ दिख रहा है। और हकीकत अगर जनता को पता चल जाए तो शायद कहीं ना कहीं जो सत्ता पलट का जो चीजें नजर आ रही हैं वो होते हुए दिख जाएंगे। इसी यही कारण है जो किसानों को दिल्ली आने नहीं दिया जा रहा है और जो हकीकत जो सोशल मीडिया, जो यूट्यूब चैनल या Twiter पे जो हकीकत दिखाई जाती है उस चैनल को भी बंद करने का काम की सरकार जो है कर रही है। और उसके बाद अगर बात करें जो किसानों की दिल्ली कूच करने की और जो रेल रोको प्रदर्शन की, उस पर भी हम बात कर लेते हैं। दस मार्च को ट्रेन रोकेंगे किसान। इससे पहले तीन मार्च को बठिंडा में शुभकरण सिंह की अंतिम अरदास में किसान नेता सरवर सिंह पंधेर ने ऐलान किया कि दस मार्च को दोपहर बारह से चार बजे तक पूरे देश में ट्रेन रोकी जाएंगी। उधर संयुक्त किसान मोर्चा ने चौदह मार्च को दिल्ली के रामलीला मैदान में होने वाली महापंचायत की रूपरेखा बताई है। इसे किसान मजदूर महापंचायत नाम दिया है। इसमें देश भर से किसान ट्रैक्टर ट्रॉली को छोड़ बसों, ट्रेन व अन्य वाहनों से जाएंगे। महापंचायत के बाद सीधे सीधे घर लौटेंगे। आठ मार्च को महिला किसान संगठनों के साथ अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाएगा। और उसके बाद समाजवादी संदेश सेना लिखती है कि मंडल आर्मी का एक जत्था राष्ट्रीय प्रवक्ता शिवरतन जी के साथ ट्रेन द्वारा दिल्ली किसान आंदोलन में शामिल होने के लिए रवाना हो चुका है। प्रदेश के अन्य जिलों से किसानों की जत्थेबंदी दिल्ली के लिए रवाना हो रही है। मतलब एक बार फिर से किसान जो है ट्रेन रोको प्रदर्शन करेंगे और साथ ही साथ दिल्ली कूच के लिए भी तैयार हो चुके हैं। और इसके साथ साथ दिल्ली में दिल्ली में भी बहुत सख्त तरीके से बैरिकेडिंग कर दी गई है, पुलिस जो है तैनात कर दी गई है फिर से बॉर्डर पे, ताकि जो किसान जो है दिल्ली ना आ पाए। ऋषि चौधरी लिखते हैं, किसान आंदोलन ताजा अपडेट। भारतीय किसान यूनियन के प्रवक्ता तेजवीर सिंह ने आज शंभू बॉर्डर पर एक संवाददाता सम्मेलन में कहा, छह मार्च को देश भर के किसान शांतिपूर्वक दिल्ली के JANTAR MANTAR की ओर बढ़ेंगे। हमें जानकारी मिली है कि मध्य प्रदेश और बिहार के किसानों ने अपनी यात्रा शुरू कर दी है। हमारे विरोध का उद्देश्य एम एस पी के लिए कानूनी गारंटी हासिल करना और किसानों तथा मजदूरों का शोषण होने से बचाना है। हम सभी प्रकार के संगठनों से आग्रह करते हैं कि वे हमारा समर्थन करें, JANTAR MANTAR पर बड़ी संख्या में हमारे साथ शामिल हों हमारे साथ शामिल हो। किसान मजदूर एकता जिंदाबाद। छह मार्च को जो ये प्रदर्शन होने वाला था उस प्रदर्शन को भी रोक दिया गया था लगातार, क्योंकि आज सात मार्च है तो फिर से दोबारा ऐलान हो चुका है कि ट्रेन रोको जो प्रदर्शन है वो किया जाएगा। जो छह मार्च को JANTAR MANTAR पर जो किसानों का प्रदर्शन होने वाला था वो नहीं करने दिया गया था और नहीं करने दिया गया था और उसको भी रोक दिया गया था। जो ये भाजपा सरकार है वो किसी को भी प्रदर्शन करने की अनुमति दिल्ली में नहीं दे रही है। उन्होंने हर जगह एक सौ चवालीस धारा लगा दी है। अगर कोई भी प्रदर्शन कोई भी पार्टी की तरफ से, विपक्ष की तरफ से करा जाता है तो तुरंत उनको डिटेन कर लिया जाता है यहाँ यहाँ पे, वरना उनको सीधा सूचना ही दे दी जाती है कि आप प्रदर्शन नहीं कर सकते, या तो परमिशन ही नहीं मिलते, या फिर अगर वो प्रदर्शन करने पे उतर आते हैं, जबरदस्ती प्रदर्शन करते हैं, तो उनको डिटेन करके कहीं दूर ले जाया जाता है, उनको छोड़ दिया जाता है ताकि वो प्रदर्शन ना कर पाए और एक साथ इकट्ठा ना हो पाए। संतोष राठौर लिखते हैं कि दिल्ली किसान आंदोलन में शामिल होने किसान बिहार से दिल्ली आ रहे हैं कि सरकार डरी हुई है, किसान नेताओं को घरों में नजरबंद, जेल में डाल रही, लाठीचार्ज कर रही, लेकिन ये उससे डरने वाली नहीं है। ये लड़ने वाला देश है। किसान एम एस पी पर गारंटी कानून लेकर ही रहेगा। मतलब सीधे तौर पे यहाँ पे बोला जा रहा है कि हम किसान हैं, हम किसान हैं, हम आंदोलन करेंगे और इस बार हम डरने वाले नहीं हैं, एम एस पी की गारंटी हम लेके रहेंगे। और जो अभी जो दस मार्च आने वाला है उसमें दस मार्च को ट्रेन रोको आंदोलन किसानों ने बताया आगे का प्लान। किसान अपने दिल्ली चलो मार्च के लिए नया शेड्यूल जारी कर दिया है। किसान नेताओं ने देश भर के किसानों से छह मार्च दिल्ली को पहुंचने की अपील की। किसान नेताओं ने दस मार्च को ट्रेन रोको आंदोलन का भी ऐलान किया है। साथ ही कहा कि सीमाओं पर किसानों की संख्या और बढ़ाई जाएगी। मतलब अब देश भर से किसान जो है वो तैयार हो चुके हैं आने के लिए, दिल्ली कूच करने के लिए। और जो रेल रोको जो प्रदर्शन है, कहीं ना कहीं ये नजर आ रहा है कि, कि ये जो रेल रोको प्रदर्शन है ये सफल होते हुए नजर आएगा कि जो पूरे देश भर के किसान हैं वो एक आह्वान पर तैयार हो चुके हैं रेल रोको प्रदर्शन के लिए। और कहीं ना कहीं उनमें ये दिख रहा है कि वो इस बार रुकने वाले नहीं हैं। और साथ ही साथ आपने देखा होगा किस तरीके से MODI का परिवार जो चीजें ट्रेंड कर रही थी उस पर किसान जो है वो ये बोल रहे हैं कि अगर जनता ही MODI का परिवार है तो क्या उस परिवार में किसान नहीं आते हैं। किसान जो जमीनों पर, सड़कों पर बैठे हुए हैं, शंभू बॉर्डर पर बैठे हुए हैं, उन्होंने यही कहा है कि अगर MODI के परिवार में जनता है तो क्या उसमें किसान नहीं है। किसानों को इस तरीके से सड़कों पे छोड़ देना, उनके ऊपर फायरिंग करवाना, आंसू गैस के गोले छोड़ना और दिल्ली कूच उनको ना करने देना, इस तरीके से चीजें कर रहे हैं तो किसान जो है वो MODI के परिवार में नहीं आते हैं क्या? इस तरीके से चीजें ट्रेंड कर रहे हैं। साथ ही साथ किसान ये बोल रहे हैं कि अगर हम MODI का परिवार हैं तो हमारे साथ ऐसा अत्याचार क्यों हो रहा है। इस पे न्यूज अठारह लिखता है कि किसान जो है दिल्ली कूच करने के लिए तैयार है और राजधानी में सुरक्षा पुख्ता, चप्पे चप्पे पर पुलिस का पहरा। जिस तरीके से दिल्ली किसान आंदोलन न्यूज अपनी विभिन्न मांगों के समर्थन में विरोध प्रदर्शन करने के लिए बुधवार को दिल्ली में प्रवेश करने के लिए कूच करेंगे। केंद्र सरकार पर दबाव बनाने के लिए किसानों ने दस मार्च को चार घंटे की देशव्यापी रेल रोको का भी आह्वान कर दिया है। जिस तरीके से जो कल जो है वो दिल्ली कूच करने के लिए आ रहे थे तो चप्पे चप्पे पर पुलिस तैनात कर दी गई, तो दिल्ली कूच छह मार्च को तो वो नहीं कर पाए थे, लेकिन दस मार्च का जो बड़ा ऐलान हो चुका है कि किस तरीके से रेल रोको प्रदर्शन जो किया जाएगा। अब इसमें ये देखना है कि जो पुलिस जो है पहले से तैनात कर दी गई है, चप्पे चप्पे पर पुलिस से बैरिगेटिंग पहले से ही कर दी गई है, तो ये जो रेल रोको प्रदर्शन है कहाँ तक सफल हो पाता है। इस पूरी खबर या इस पूरी वीडियो में हमें अपने कमेंट बॉक्स में प्रतिक्रिया जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।